हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज हम electricchulha यानी कि ये चीनी मिट्टी का ये एलिमेंट चूल्हा है और इसमें दोस्तों देख रहे हैं जो एलिमेंट दिख रहा है यहाँ पर एलिमेंट कई टुकड़ा में बट गया है और जो एलिमेंट होल्डर है, एलिमेंट होल्डर भी टूटकर अलग-अलग हो गया है। तो इसका क्या रीज़न है, क्यों ये ख़राब हो जाता है बार-बार लगाने के बाद में, और इसको कैसे लगाएं, और, और Hi Voltage के कारण एलिमेंट जो होता है बार-बार क्यों ख़राब हो जाता है, और Lo Voltage के कारण आपके घर में हीटर जो होता है गर्म क्यों नहीं होता है, हीट क्यों नहीं होता है, इसके बारे में हम पूरा जानकारी इस विडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों सबसे पहले देख रहे हैं कि इसके नीचे में जो यहाँ पर जो एलिमेंट होल्डर है, एलिमेंट होल्डर टूटा हुआ है, इसके नीचे में एक इस टाइप का पत्थर रख दिया जाता है। तो इस टाइप का जो पत्ती है इसमें नहीं दिया हुआ है, इसके कारण भी हो सकता है कि आपका जो एलिमेंट होल्डर है बार-बार टूट जाता है। ये सेफ्टी के लिए रहता है, इसी पर एलिमेंट होल्डर ठहरा रहता है। तो दोस्तों यहाँ तक तो हो गया, इसके बारे में और है। तो दोस्तों एलिमेंट होल्डर को ज़्यादा दिन चलने के लिए इस टाइप का पत्ती आपको वेल्डिंग दुकान से मंगाकर साइज ले कटवा कर इस पर लगाना पड़ेगा, तब जाकर ये एलिमेंट होल्डर ज़्यादा दिन तक चलेगा। तो चलिए इसके बारे में हो गया। और ये इस, इस टाइप का यदि आप electricchulha मार्केट ले लेना चाहते हैं तो पत्ती से बंधा हुआ ले इस टाइप का, और कोई कोई में स्टील का वायर से भी बंधा रहता है। इस टाइप का यदि आप लेते हैं तो इस पर कोई भी ज़्यादा वजन वाला बर्तन बैठाएंगे तो आपका जो इस तरह का जो चीनी मिट्टी है फूट कर अलग-अलग हो गया है कई भाग में, तो ये फूटेगा नहीं। इस टाइप का देख रहे हैं, इसमें, इसमें भी अलग-अलग हो गया है, लेकिन इसमें अलग से क्या हुआ है कि इसमें अल्युमिनियम से वायर से बंधा हुआ है। तो चलिए दोस्तों इसको हम पूरा एलिमेंट होल्डर और एलिमेंट को अलग-अलग कर लेते हैं। उसके बाद में इसको हम कैसे सेट करेंगे। यदि आपके घर में इलेक्ट्रिक कम मिल रहा है, वोल्टेज कम आ रहा है, तो आपको चूल्हा जो है हीट नहीं हो रहा है, तो उसके बारे में हम वीडियो बनाए हैं। तो यहाँ पर क्या किए हैं कि देख रहे हैं यहाँ पर एलिमेंट होल्डर लिए हैं और 2000 वाट का 1500 वाट का एलिमेंट है, अलग-अलग का है। इसमें से कोई यदि एलिमेंट लगा रहे हैं और यहाँ अलग कंपनी का है, यहाँ ये, ये 1500 वाट का एलिमेंट है और हॉट सी का भी आता है। तो चलिए हॉट सी कंपनी का भी एलिमेंट आता है, बहुत अच्छा एलिमेंट रहता है। तो इसमें 2000 वाट का ये है, देख रहे हैं यहाँ पर 2000 वाट का और ये 1500 वाट का। कोई भी कंपनी का यदि आप एलिमेंट लगाए, वोल्टेज डाउन है आपके घर में, तो चलिए हम इसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले इसको पूरा फ्रेश कर लेते हैं और जो एलिमेंट होल्डर है एलिमेंट को इसको पूरा फिनिशिंग कर लेते हैं, हटा लेते हैं। उसके बाद में इस पर हम नया coil इस पर लगाएंगे। किस तरह से लगाएंगे यदि आपके घर में वोल्टेज कम आ रहा हो, तो उसके लिए यहाँ पर हम एक 2000 वाट का लिए हैं और एक यहाँ पर भी 2000 वाट का दो एलिमेंट लिए हैं।
तो सबसे पहले हम एक एलिमेंट को लगाएंगे, दोनों सेम है, दोनों यदि आप लगाते हैं तो चार हज़ार वाट हो जाता है आपके घर में। तो इसको क्या करेंगे हम, एक एलिमेंट को चलिए हम यहाँ पर ओपन कर लिए और यहाँ पर दूसरा एलिमेंट को इसी तरह से हम निकाल लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम एक एलिमेंट को लगाएंगे। यहाँ पर देख रहे हैं नट बोल्ट कसने का जगह दिया है, देख रहे हैं यहाँ पर दोनों साइड में दिया रहता है इस टाइप का। तो दोस्तों इसको क्या करेंगे, यहाँ स्टील का दो वायर के साथ में नट बोल्ट साथ में दिया रहता है, इसी में यूज होता है। तो चलिए दोनों बोल्ट को हम अलग-अलग कर लेते हैं। और इस स्टील वायर को क्या करना है, यहाँ पर स्टील वायर को एक एक सिरा ओपन कर लेना है, यानी कि सीधा कर लेना है पिलास ले। तो चलिए दोनों स्टील वायर को सीधा कर दे, इस तरह से स्क्रू से करके इसको इस तरह से कस देना है। और ये तो एक कनेक्शन फाइनल हो गया। और दूसरे साइड क्या करेंगे कि इसको हम पिलास ले सीधा कर लेंगे। चलिए यहाँ पर हम इसको पिलास ले सीधा कर लेते हैं और इसको थोड़ा सा हम नाप कर देखेंगे होल्डर में कि ये एलिमेंट कहाँ तक जा रहा है। तो चलिए यहाँ पर हम इसको पहले नाप लेते हैं। तो दोस्तों एलिमेंट यहाँ तक पहुँच रहा है, तो इसको और बढ़ाना है, एक, एक लाइनिंग को और बढ़ाना है। तो इसको क्या करेंगे हम, इस स्प्रिंग को, इस coil को थोड़ा सा हम बढ़ा लेंगे। हर जगह से बढ़ाना है, एक ही जगह नहीं बढ़ाना है, हर जगह से बढ़ाना है, यानी कि चारों तरफ बराबर रहना चाहिए। तो चलिए हम चारों तरफ इसको बढ़ाकर बराबर कर लिए और उसके बाद में हम इसको फिर होल्डर में लगाकर इसको चेक करेंगे कि कहाँ तक ये पहुँच रहा है। तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ पर यहाँ तक पहुँच रहा है। इसको अब नहीं बढ़ाना है। अब क्या करेंगे कि दूसरे एलिमेंट को हम एक सिरा ओपन कर लेंगे, सीधा कर लेंगे यहाँ पर इस तरह से, और इसको ज्वाइंट करेंगे। ज्वाइंट करने से पहले इसको पहले हम नाप लेते हैं कि कहाँ तक एक एलिमेंट मांग रहा है, कहाँ तक चौंप रहा है, इसको कहाँ कट करना है। तो चलिए यहाँ तक जहाँ कनेक्शन करना है वहाँ तक हम नाप लेंगे और इसे, इसे एक इंच छोटा, एक इंच छोटा इसको काट देना है। तो चलिए यहाँ से एलिमेंट को इसको काट लेते हैं और जो एक्स्ट्रा एलिमेंट है उसको संभाल कर रखना है ताकि अगला बार काम में आएगा। इसको इसी तरह से हम सीधा कर लेते हैं।
चलिए इसको हम सीधा कर लिए और उसको क्या करना है, किस तरह से इसको ज्वाइंट करना है। तो यहाँ पर दोनों एलिमेंट को मिलाकर इसको घुमाना है, एक एलिमेंट को घुमाना है। घुमाने के बाद में ये आपको जहाँ तक ज्वाइंट करना है वहाँ तक ये चल जाएगा। इस तरह से इसको घुमाकर यहाँ पर ज्वाइंट करना है। तो चलिए यहाँ पर इसको ज्वाइंट कर लिए और इसको पिलास ले हम अच्छी तरह से ज्वाइंट कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा वायर होगा इसको हम काट लेंगे। तो चलिए फिट हो गया। और इसको क्या करना है, इसको भी जो पहले वाला एलिमेंट बढ़ाए थे जितना साइज में उतना साइज में इसको भी बढ़ाना है। चलिए इसको भी हम बढ़ा लिए। तो दोस्तों आपके घर में यदि वोल्टेज कम आ रहा हो, जिस तरह से हम एलिमेंट ज्वाइंट करके इसमें लगा रहे हैं उसी तरह से आप भी अपने घर में जो हीटर है उसमें लगा लेते हैं तो ये हीटर बहुत अच्छा हीट होगा और खाना अच्छी तरह से पक जाएगा। तो चलिए इसको हम पहले कनेक्शन कर लेते हैं। इसमें और बहुत सा ऐसा है जुगाड़ कि आपको करना पड़ेगा, तो वीडियो शायद बड़ा नहीं होगा, वीडियो छोटा ही है। तो दोस्तों वीडियो को आप अंत तक देखना ना भूलें और यदि आप मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल घंटी प्रेस करना ना भूलें, इसलिए कि इसमें और बहुत सा काम बाकी है। इसको कनेक्शन कैसे करना है, किस ढंग से करना है, हम इसी वीडियो में बताने वाले हैं और इसको हिट करके दिखाएंगे और ये बहुत अच्छा काम करेगा, बहुत ज़्यादा दिन तक भी चलेगा। तो चलिए जो एक्स्ट्रा एलिमेंट है इसको हम संभाल कर रखेंगे कि बाय the way यदि आपका दोबारा कभी बीच में से कहीं ख़राब हो गया है तो आप ज्वाइंट करके इसी तरह से लगा सकते हैं। तो चलिए इसको हम अच्छी तरह से प्रेस कर लेते हैं और उसके बाद में इसमें हम फिट करेंगे, किस तरीके से फिट करना है। तो दोस्तों यहाँ जो पहले का कनेक्शन है, पहले का जो एलिमेंट होल्डर है और जो कनेक्शन का एच टी पोल होता है, सारे के सारे हम इसमें से हटा दिए हैं। तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ पर कनेक्शन है, कनेक्शन वाला पॉइंट पर जहाँ इधर कनेक्शन है उधर ही इसको रख कर कनेक्शन करना है। तो इसको सेट करना है, इस तरह से सेट करना है। तो दोस्तों अब इसको एलिमेंट होल्डर को कसेंगे। तो यहाँ पर नट बोल्ट ले लेंगे, वाशर ले लेंगे दोनों साइड के लिए। और ये पहले वाला है, यदि ख़राब हो गया है तो नया नट बोल्ट ये वाशर आप मार्केट से लेकर इसमें यूज कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले एलिमेंट होल्डर को हम इस तरह से दोनों साइड में वाशर देकर कस लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम पत्ती देंगे, जो पत्ती ज़रूरी है। एलिमेंट ज़्यादा हीट होने के बाद में बीच में फट जाता है, फटने के बाद में ये नीचे की तरफ गिर जाता है। तो इसको सेफ्टी के लिए, इसको संभाल कर रखने के लिए यहाँ पर पत्ती देना ज़रूरी है। तो चलिए यहाँ पर दोनों साइड में हम नट बोल्ट लगाकर और यहाँ पर वाशर दे लेंगे और उसके बाद में इसको अच्छी तरह से दोनों साइड में कस लेना है। कसने के बाद में अब हम इसको कनेक्शन कैसे करेंगे, तो दोस्तों यहाँ पर जो स्टील का वायर निकाले थे तो दो होल दिया रहता है, दोनों होल में पहले स्टील का वायर लगा लेंगे हम। इस तरह से दोनों वायर को लगा लेंगे। यहाँ देख रहे हैं चीनी मिट्टी का जो एस टी पोल है, तो दोस्तों दोनों स्टील का वायर एस टी पोल में लगाकर दोनों बोल्ट के साथ में इसको कसना है। तो देख रहे हैं यहाँ स्टील का वायर जो पड़ रहा है छोटा हो जा रहा है। तो दोस्तों इसके लिए क्या करना है, एक्स्ट्रा स्टील का वायर दो और लेंगे और दोनों जो स्टील का वायर का कनेक्शन हम निकाले हैं, लूप निकाले हैं, दोनों में हम दोनों स्टील वायर को इस तरह से ज्वाइंट कर देंगे और इस तरह से एक हो गया। चलिए इसको अच्छी अच्छी तरह से प्लास ले, इसको ऐंठ लेते हैं। उसी तरह से दूसरा भी कर लेंगे। उसके बाद में दोनों होल में इसको लगा लेंगे और दोनों तरफ से इसको इस तरह से मोड़ देना है ताकि वापस में कभी टच ना हो। उसके बाद में क्या करना है कि जो एस टी पोल है दोनों पिन में हम पूरा का पूरा लगाएंगे, दोनों स्क्रू को पकड़ लेना है। तो चलिए सबसे पहले दोनों स्क्रू को हम दोनों साइड में खोल लेते हैं और उसके बाद में इसमें स्टील वायर को लगाएंगे। चलिए सबसे पहले दोनों दोनों बोल्ट के साथ में देख रहे हैं स्टील वायर लग गया। और उसके बाद में यहाँ पर मेन लीड का जो कनेक्शन करना है, तो जो कनेक्शन पहले किया हुआ था यहाँ पर हार्ड हो गया, तो इसको काट कर फ्रेश कर लेना है इस तरह से। और इसमें तीन नंबर या चार नंबर का स्लीविंग लगाएंगे हम, इसलिए कि यहाँ पर जो ये जो चूल्हा है हीट होने के बाद में वायर का जो कोवर होता है गर्म होता है, तो गर्म होने के कारण होता है कि यहाँ से कहीं भी बॉडी में टच हो सकता है या दोनों वायर वापस में शॉर्ट हो सकता है। इसके वजह से हम इसको सेफ्टी के लिए हम तीन नंबर या चार नंबर का स्लीविंग इसमें पहले हम इस तरह से लगा लेंगे और उसके बाद में एस टी पोल से हम इसको कनेक्शन करेंगे। तो चलिए हम दोनों एस टी पोल में इस तरह से लगा लेते हैं और उसके बाद में स्क्रू को अच्छी तरह से हम कस लेंगे। चलिए दोस्तों, और इसके बाद में चारों स्क्रू को हम अच्छी तरह से कस लेते हैं और उसके बाद में स्लू जो स्लीविंग लगाए हैं, स्लीविंग को हम एस टी पोल से नज़दीक कर लेंगे, इस तरह से बढ़ाकर नज़दीक कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर, और उसके बाद में एस टी पोल का इसमें स्क्रू लगाएंगे दो इंच का आसपास नट बोल्ट के साथ में इसमें हम कस लेंगे।
चलिए इसको भी हम अच्छी तरह से कस लेते हैं और उसके बाद में हम इसमें सप्लाई देकर दिखाएंगे कि कम वोल्टेज में ये कितना अच्छा हीट होता है। तो दोस्तों देख रहे हैं इसमें हम सप्लाई दे दिए हैं और ये इनपुट सप्लाई 200 से कम वोल्टेज है और 200 से कम ही वोल्टेज में बहुत अच्छा चूल्हा गर्म हो रहा है, बहुत अच्छा हीट हो रहा है। तो दोस्तों चूल्हा हीटिंग होने के बाद में आप लोगों को मालूम हो गया होगा कि इस पर खाना अच्छी तरह से पक सकता है कि नहीं। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह से हम फिर मिलेंगे। तब तक चलते हैं दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।